नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। 15 मार्च 2021 Nexus GS की तरफ से UPPCS प्रीलिम्स 2021 और समीक्षा अधिकारी 2021 के लिए बैच स्टार्ट हो गया है। दोनों की एग्जामिनेशन डेट सभी को पता है। UPPCS प्रीलिम्स का जो एग्जामिनेशन डेट है वो थर्टीन ऑफ जून है और समीक्षा अधिकारी 2021 का जो एग्जामिनेशन डेट है वो आपका फर्स्ट ऑफ अगस्त 2021 है। तैयारी लगभग से सिमिलर होती है दोनों की, थोड़ा बहुत अंतर है, वो आपको करना है। और ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि जो लोग UPPCS देते हैं ऑलमोस्ट मैक्सिमम लोग समीक्षा अधिकारी का फॉर्म भी फिलअप करते हैं। चलिए तो हम दोनों के बारे में बात करेंगे। पहले हम लोग UPPCS प्रीलिम्स 2021 के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, क्या-क्या इसमें चीज़ें हैं और अगले 90 दिन के अंदर हमको क्या करना है, किन चीज़ों से बचना है। तो पहला तो मेरा स्टेटमेंट होगा कि बहुत अधिक पढ़ने से बेहतर है आपको उतना पढ़ना है जो परीक्षा उपयोगी हो। ये बहुत ध्यान देने वाली बात है क्योंकि आज की डेट में कहीं पे भी आप देखते हैं, कहीं पे भी आप पढ़ते हैं तो आपको डाटा इतना ज़्यादा दे दिया जाता है, इतना ज़्यादा मैटर दिया जाता है जो आप तैयार नहीं कर सकते हैं और इससे कन्फ्यूज़न होता है। माइनस मार्किंग लगी हुई है आपके पेपर में, तो ऑब्वियस सी बात है कि माइनस मार्किंग की वजह से आप स्वयं बाहर हो जाएंगे अगर आप बहुत अधिक पढ़ने की कोशिश करेंगे तो। ठीक है, तो आपको सबसे पहला उतनी ही चीज़ें पढ़नी है जो परीक्षा उपयोगी हो, और यही कार्य होता है किसी कोचिंग इंस्टीट्यूशन का कि आपको संक्षिप्त डाटा प्रोवाइड किया जाए, जितना परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो वो चीज़ें प्रोवाइड की जाए। मान लेते हैं किसी भी एक किताब की, लक्ष्मीकांत सर की किताब के बारे में बात करें, पॉलिटी की, सभी लोग बताते हैं कि पॉलिटी की किताब बेस्ट होती है। मैं भी यही बताऊंगा कि पॉलिटी की किताब बेस्ट होती है लक्ष्मीकांत सर की। ठीक है, अब लक्ष्मीकांत सर की पॉलिटी की किताब बहुत अच्छी होती है, वो आप तैयार कर लिए, वो आप एक बार रीड कर सकते हैं। अगर आप किस कोई आपसे बोले कि वो पूरा याद हो जाए तो ये पॉसिबल नहीं है, इम्पॉसिबल सी चीज़ है। ठीक है, अब उसमें क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण हैं इस वर्ष के लिए, कौन-कौन से टॉपिक महत्वपूर्ण हैं इस वर्ष के लिए, उन टॉपिक से क्या-क्या क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हैं इस वर्ष के लिए, ये कार्य होता है Nexus GS का, जो आपको बताया जाता है कि आपको इस टॉपिक से ये ये चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं। वैसे डायरेक्टली चीज़ें बता दी जाती हैं कि ये ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ये ये चीज़ें आपको पढ़ने की आवश्यकता है। ठीक है, तो हमारी क्लास जो है ऑडियो फॉर्मेट में चलती है और क्लासेस के बारे में जो पूरी इन्फॉर्मेशन है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक होगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इवन आपको गूगल पर भी लिखेंगे Nexus GS टेलीग्राम तो आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलमोस्ट 25,000 लोग उसमें एडेड हैं, 25,000 प्लस जो स्टूडेंट्स हैं वो पहले से ही ऐड हैं। अब पहले हम लोग जाते हैं पिछले साल के पेपर के ऊपर। पिछले साल के पेपर में आपका कहाँ से और कितने क्वेश्चन आए थे। जैसे हिस्ट्री के क्वेश्चन जो बने थे वो 22 क्वेश्चन के आसपास बने थे, ज्योग्राफी के जो बने थे वो 16 क्वेश्चन बने थे, ठीक है। इसके अलावा साइंस के जो क्वेश्चन बने थे वो 11 क्वेश्चन बने थे, पॉलिटी के जो बने थे वो 20 क्वेश्चन बने थे, इकोनॉमी के 10 ऑलमोस्ट आपका लगभग से हर एक वर्ष इकोनॉमी से 10 क्वेश्चन के आसपास, 10-12 क्वेश्चन के आसपास बनते हैं, ठीक है। एनवायरनमेंट से 13 क्वेश्चन बने थे, करंट के 32 क्वेश्चन थे, मिक्स जो क्वेश्चंस थे वो आपका 24 थे, यूपी स्पेशल जो था वो ऑलमोस्ट आपका 8 क्वेश्चंस था। तो कुल मिलाकर आपने एक चीज़ देखी होगी, जो सबसे बड़ा रेंज था वो किस चीज़ का था? सबसे बड़ा रेंज था 32 क्वेश्चन करंट अफेयर्स का, फिर आया मिक्स क्वेश्चन का 24 क्वेश्चंस। मिक्स का मतलब है मिसलेनियस प्रकार से ये कहीं से भी कोई सी भी टॉपिक से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो 32 और 24 तो यही हो गया। फिर उसके बाद एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट का क्रेज़ भी बहुत हाई है, 13 क्वेश्चन बने थे। पॉलिटी ऑलमोस्ट लगभग से सभी को आते हैं, जो एस्पायरेंट होते हैं उनका पॉलिटी पे बहुत अच्छा कमांड होता है क्योंकि छोटा टॉपिक है, ठीक है। तो आसानी से ये 20 नंबर में से 15 नंबर 16 नंबर गेन कर लेते हैं, ठीक। हिस्ट्री आपका 22 क्वेश्चन आया था, तो ये भी आपका थोड़ा सा बड़ा सब्जेक्ट है। 22 में से अगर आपको 16 भी मिल जाते हैं तब भी आपके लिए दिक्कत नहीं है। आप 6 नंबर के लिए बहुत ज़्यादा परेशान नहीं हुई है कि 22 में से 22 ही हमको चाहिए। अगर 22 में से 22 की आप कोशिश करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपको टाइम बहुत लगेगा। बेटर है कि आप इससे बेटर है आप करंट के ऊपर फोकस कर डालिए। 32 में से अगर 30 क्वेश्चन आप सही कर लेते हैं तो आपके मार्क्स तो उतने ही आएंगे और एग्जामिनेशन आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि मैंने बताया कि अगले 90 दिनों में क्या करना है, इतिहास भी है, ज्योग्राफी भी है, साइंस भी है, पॉलिटी भी है, इकोनॉमी भी है, इन्वायरमेंट भी है, करंट भी है, मैथ्स भी है, यूपी स्पेशल भी है। ये सारी की सारी चीज़ें आपको करनी है अगले 90 दिनों में और बेहतर ढंग से करनी है। और इतना नहीं कि आप पढ़ लिए, बहुत सारा डाटा पढ़ लिए, मैटर बहुत सारा पढ़ लिए, लेकिन याद ही नहीं होता है। सभी के लिए सो लभी सभी लोगों के साथ, मैक्सिमम लोगों के साथ ये समस्या होती है कि पढ़ हमने लिया है लेकिन हमें याद नहीं होता है। तो रीज़न ये है कि याद नहीं होता क्योंकि मैटर आपने बहुत ज़्यादा पढ़ लिया है, और मैटर अगर आप बहुत ज़्यादा पढ़ लेते हैं तो ऑब्वियस सी बात है समस्याएं खड़ी हो जाती हैं। तो जैसे स्टार्टिंग में ही मैंने बताया इस लेक्चर के, बहुत अधिक पढ़ने से बेहतर होगा आप उतना ही पढ़ें जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो, वही टॉपिक पढ़ें जो परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट आपको लगता हो, ठीक है। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा तो आप Nexus GS से जुड़ सकते हैं, हमारे क्लासेस ले सकते हैं। आपको वहाँ पे बताया जाएगा कि नागरिकता का चैप्टर इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है ये सभी को पता है कि पॉलिटी के चैप्टर सेक्शन में आपका नागरिकता से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पंचायती चुनाव से रिलेटेड क्वेश्चन जो है पूछे जा सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग उस चीज़ पे ध्यान नहीं देते और उसके बाद उनको लगता है यार ये पेपर में इस तरह के क्वेश्चन कैसे आ गए, अपडेशन कहाँ से हो रहा है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रिवीजन करना।
लिमिटेड डाटा आप पढ़ोगे तो ऑब्वियस सी बात है आपको रिवीजन करने की भी ज़रूरत पड़ेगी। जितना अधिक आप रिवाइज करोगे उतना बेहतर आपके एग्जामिनेशन के लिए होगा। ठीक, अपडेशन, अपडेशन बहुत ज़्यादा मस्ट होता है। अगर आप अपने आप को अपडेट नहीं रखेंगे, अगर आप अपने आप को उन चीज़ों पर नहीं फोकस आउट करोगे जहाँ से क्वेश्चंस, नए क्वेश्चंस बन रहे हैं, तब तक आप एग्जामिनेशन क्लियर नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो लगातार अपने आप को अपडेट रखने की ज़रूरत होती है। नहीं, ये आपका कोई भी साइट पे प्रोवाइड नहीं होता है कि चीज़ें आपको अपडेट करके दी जाए, ये आपको खुद करना पड़ता है। फिलहाल Nexus GS आपको ये सारी चीज़ें कराता है। रीज़न ये है कि इसी वजह से हमारे जो बैक टू बैक सिलेक्शंस रहे हैं पिछले पाँच साल में, प्रत्येक परीक्षा में सिलेक्शंस रहे हैं। तो रिवीजन और अपडेशन पे बहुत ज़्यादा फोकस होता है और जो सबसे ज़्यादा फोकस होता है कि कम डाटा आपको दिया जाए। टोटल सत्तर मिनट की क्लास आपको दी जाती है डेली, ठीक है। और इसके अलावा एक या दो पेज का पीडीएफ आपको भेजा जाता है, करंट अफेयर्स का एक पेज भेजा जाता है, सिर्फ इतना ही डाटा आपको दिया जाता है और ये एग्जामिनेशन रिलेटेड होता है सारा का सारा डाटा। इसमें आप कोई भी कंसाइज नहीं कर सकते हैं, इसमें कोई भी काट छाट नहीं कर सकते हैं और इसी में आपका रिवीजन भी होता रहता है, इसी में आपका अपडेशन भी होता रहता है। अगले नब्बे दिनों के लिए आपको किस तरह से पढ़ना है, क्या करना है, ये सारी की सारी चीज़ें क्लास में कराई जाती हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको क्लास ज्वाइन करनी है और जो चीज़ें उस क्लास में कराई जा रही हैं वो चीज़ें फॉलो अप करनी है। उसके बाद आप रिजल्ट अपने आप देख सकते हैं। अभी रिसेंट में जो सिलेक्शन हुआ है 2000, जो U P P C S two thousand six seven nineteen का जो रिज़ल्ट आया है, तो सचिन यादव जी और संभव जैन जी एन टी के तौर पर सेलेक्ट हुए हैं। और एक स्टेटमेंट जो संभव जैन जी का है तो वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए भी और आप सभी के लिए भी कि जब किसी भी स्टूडेंट का सिलेक्शन होता है, वो किसी भी तरह से कोई नोट अगर अपने टीचर के लिए लिखता है तो उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट या फिर उससे बोल सकते हैं उससे बड़ा गिफ्ट उसके लिए कोई भी नहीं हो सकता है। ठीक है, तो इसी तरह से आपका देख सकते हैं। इसके पहले खंड शिक्षा अधिकारी का रिजल्ट आया था तो उसमें चार फाइनल <coughs> सिलेक्शन हुए थे, प्रीति पाल जी का, आशुतोष जी का, अनुराग जी का, शीतल श्रीवास्तव जी का। ठीक है, शीतल श्रीवास्तव बनी खंड शिक्षा अधिकारी। तो ये जो नोट होते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और मोटिवेशन का बहुत ज़्यादा काम करते हैं। तो कुल मिलाकर आपको अगले नब्बे दिनों में किस प्रकार से कार्य करना है, किस तरह से आपको पढ़ाई करनी है, कैसे कैसे आप सिलेक्शन पा सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में विधिवत जो बातें हैं वो क्लास में लगातार बताई जा रही हैं। आज फिफ्टींथ ऑफ मार्च 2021 से नया बैच स्टार्ट हो गया है और एक ही बैच में आपको दोनों क्लासेस मिल जाएंगी, समीक्षा अधिकारी और UPPCS प्रीलिम्स की। ठीक है, आपको अलग-अलग पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, एक ही पेमेंट में आपका हो जाएगा। अगर आपको सिर्फ UPPCS प्रीलिम्स का बैच लेना है तो थ्री थाउजेंड पे करना पड़ेगा। ठीक है, और इसके अलावा अगर आपको UPPCS का जो आरओ का पेपर होता है वहाँ तक पढ़ना है तो 5001 टाइम आपको पेमेंट करना होगा, पाँच हज़ार रुपये पेमेंट करने पड़ेंगे। उसके अलावा आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, ना आपको टेस्ट सीरीज़ लेनी है कहीं से, ना आपको कुछ भी खरीदना है कहीं से, ना कोई बुक आपको पढ़नी है। जो भी डाटा, जो भी मैटर आपको दिया जा रहा है सिर्फ आप उतना तैयार करते जाएं, ठीक है। तो आई थिंक जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए फिर से बात होगी आगे। Thank you so much.